Hello दोस्तों, और कैसे आप सभी। मैं आप सबका अपना अविनाश, आप लोग के अपने YouTube channel the talent Guru में आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं दोस्त आप सभी लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, बिंदास होंगे और आप लोग की पढ़ाई भी बेहतर तरीके से चल रही होगी। जैसा कि आप सभी लोग जान रहे हैं कि CTET के लिए क्लास हम लोग का कंटिन्यू चल रहा है, जिसमें हमने बहुत सारी चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं। लेकिन इस समय फ़िलहाल हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, topic wise previous year question को देख रहे हैं। पहले थ्योरी पढ़ रहे हैं। थ्योरी में हमको ये पता चल रहा है कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आपके बने हैं। जो मैं थ्योरी पढ़ाऊँगा, अगर उससे बाहर कोई क्वेश्चन अगर आपको देखने के लिए मिलेगा तो कहिएगा। पहले आप दस मिनट से पंद्रह मिनट थ्योरी को पढ़िए। थ्योरी में कुछ नई नई चीज़ें हैं, मैंने उसको भी ऐड कर लिया है। फिर उसके बाद आप प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोग को बेहतर समझ में आएगा, जिससे कि आपका जो क्वेश्चन है गलत होने की पॉसिबिलिटी कम होगी। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मैं आपसे यही कहूँगा भैया, इसके पहले दो टॉपिक को हमने पढ़ा दिया है, सामाजिकरण और विकास और वृद्धि। उससे रिलेटेड जितने भी दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस में आपके क्वेश्चन आए हैं, टोटल क्वेश्चन हमने करवा दिया। किसी भी शिफ्ट के किसी भी तारीख का क्वेश्चन हो, आप वहाँ से देख लीजिएगा, जिससे आपको अलग अलग सत्र का आ, मतलब अलग अलग, और उसके पहले दो हज़ार बाईस तेईस का इसमें फ़िलहाल तो मैं पढ़ा रहा हूँ, इसके पहले जो दो हज़ार इक्कीस दो हज़ार बाईस का है उसको भी मैंने टॉपिक वाइज आपको पहले ही पढ़ा दिया हूँ। तो प्ले लिस्ट में जाके आप प्लीज़ उसको देख लीजिएगा, जिससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा और आपके एग्ज़ाम में क्वेश्चन गलत होने की पॉसिबिलिटी कम रहेगी। तो तो ज़्यादा बात ना करते हुए क्या करते हैं, हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज हमारा टॉपिक होने वाला है जीन पियाजे। इसमें देखिए क्या है, पियाजे के महत्वपूर्ण शब्द। अगर आप जो पियाजे के महत्वपूर्ण जो शब्द हैं, अगर शब्दों को आपने अच्छी तरह से समझ लिया, क्योंकि जो पियाजे के शब्द हैं उन्हीं शब्दों से ही सारे क्वेश्चन आपके बनते हैं ज़्यादातर। मैं लास्ट में आपको बताऊंगा किस किस पॉइंट को आपको हिट करना, मतलब किस किस पॉइंट को आपको लर्न करना है, किस पे आपको ज़्यादा फोकस करना है, आपका उसी पॉइंट से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो पियाजे के जो महत्वपूर्ण शब्द हैं उनको आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग उसको अच्छी तरीके से समझिए, शब्दों को समझने की कोशिश करिए। याद करने से कुछ होने वाला नहीं भाई, क्योंकि जब आप पैडागोजी पढ़ेंगे तो पैडागोजी में आपको जो है कि बहुत सारे हेल्प देंगे इनकी भी शब्द पियाजे के। तो साइकोलॉजी जब पियाजे से क्वेश्चन बनेगा उसमें आप जो है क्वेश्चन से ज़्यादा, थ्योरी से ज़्यादा उनके जो शब्द हैं उनको ज़्यादा फोकस करिएगा। तो चलिए सारे शब्द के बारे में हम एक एक करके बात करते हैं, ठीक है। पहला शब्द इसमें हम यही लेने वाले हैं, अनुकूलन। क्या है पहला हमारा? अनुकूलन। अनुकूलन होता क्या है, अनुकूलन होता क्या है, इसके बारे में हम बात करते हैं। अनुकूलन वातावरण के अनुसार, वातावरण के अनुसार खुद को ढाल लेना या किसी विषम परिस्थिति में खुद को ढाल लेना अनुकूलन कहलाता है। और ये अनुकूलन कितने प्रकार का होता है? दो प्रकार का होता है। तो अनुकूलन का मतलब ये होता है भैया कि किसी विषम परिस्थिति में, मतलब कहीं पे भी आप जा रहे हैं उस परिस्थिति और उस वातावरण के अनुसार अगर खुद को आप क्या है उसमें ढाल ले रहे हैं तो ये क्या कहलाएगा, अनुकूलन। ठीक है, जैसे मान लीजिए हम शादी ब्याह में गए हैं, ठीक है, शादी ब्याह में गए हैं, एक तरफ जो बाराती वाले कम है, घराती वाले क्या हैं ज़्यादा हैं। अगर वहाँ पे मार झगड़ा हो गया, अगर मान लीजिए वहाँ मार झगड़ा हो गया, तो अगर बारातियों की जनसंख्या ज़्यादा है तो आप उनकी तरफ से रहिए और घरातियों की जनसंख्या ज़्यादा है तो आप उनके तरफ से हो जाइए। उसी को हम क्या कहते हैं, अनुकूलन। मतलब किसी भी संकट में या किसी भी विषम परिस्थिति में जहाँ पे आपको तकलीफ हो रही है तो वहाँ क्या है, परिस्थिति के अनुसार खुद को अगर आप ढाल लेंगे तो क्या होगे, तो आप बच जाएंगे। उसी को हम क्या कहते हैं, अनुकूलन। जब परिस्थिति के अनुसार खुद, और अनुकूलन का एक अर्थ होता है के अनुसार, अनुकूलन का मतलब होता है क्या, के अनुसार। तो इसका मतलब क्या समझ में आया कि अगर मान लो पूर्व, अगर मान लीजिए कि अगर नदी के पानी का बहाव पूर्व से पश्चिम की तरफ है तो आप उसी दिशा में तैरना स्टार्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, और नहीं तो क्या होगा, आपको हेल्प मिलेगा। या तो उत्तर से दक्षिण की तरफ हवा चल रही है तो आप भी उसी दिशा में दौड़ना स्टार्ट करिए, उसी को हम क्या कहते हैं, अनुकूलन। अगर आप प्रकृति के अनुसार, वातावरण के अनुसार आप खुद को ढाल लेते हैं तो समझिए उसी को क्या कहेंगे हम, अनुकूलन। आपको बेहतर तरीके से समझ में आ गया होगा। अगला हमारा इसको कह रहा है कि ये दो प्रकार के होते हैं। ये कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के। पहला हमारा हो गया समावेशन। पहला क्या हमारा समावेशन। इसका दूसरा नाम क्या है, इसका दूसरा नाम है आत्मसातीकरण। दूसरा नाम क्या है, आत्मसातीकरण। एग्जाम में कई बार यह शब्द पूछा गया है जिससे हमको वहाँ समझ में नहीं आता है कि इसका मतलब क्या है। तो जो आपका समावेशन होता है वही आत्मसातीकरण होता है। आत्मसमत इसमें क्या होता है कि नई जानकारी को, नई जानकारी को पुरानी जानकारी में बिना अंतर किए जोड़ना। नई जानकारी में पुरानी जानकारी को बिना अंतर किए जोड़ना क्या कहलाएगा, समावेशन। समावेशन मतलब खुद में समाहित, मतलब समावेशन मतलब किसी में समा जाना। ये क्या क्या कह सकते हैं हम, किसी में समा जाना। तो समावेशन का मतलब ये होता है कि कोई भी नई जानकारी, कोई भी नई नई जानकारी आपको मिली तो पुरानी जानकारी में बिना कोई भेदभाव, बिना कोई भिन्नता, बिना कोई उलझन या बिना कोई उल्लंघन किए खुद को उसको वैसे ही एक्सेप्ट कर लेना क्या कहलाएगा आपका, समावेशन कहलाएगा। जैसे में हमने एग्जाम्पल क्या रखा है, कोयल को काला समझने वाला बालक, कोयल को काला समझने वाला बालक कौवे को भी कोयल समझता है। समझ रहे हैं? जैसे उसके कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए एक ब्राउन कलर का, मान लीजिए भूरा कलर की आपकी क्या है, भूरे भूरे कलर का कोई डॉगी आपके घर में है, तो जो अगर आप किसी कुत्ते को पाले हैं, कुत्ता क्या है जो भूरे कलर का है, तो आपके घर में जो छोटा बालक है वो डेली डेली कुत्ते को देख रहा है तो भूरा कलर देखा हुआ है और सोचता है कि भूरे कलर के जो होते हैं वो क्या होते हैं, कुत्ते होते हैं। तो जैसे उसको घर से बाहर आप ले गए तो भूरे कलर की क्या है दिख गई, बकरी, भूरे कलर क्या दिख गई, बकरी, तो उसको भी क्या समझ रहा है, वो कुत्ता समझ रहा है। तो जो बकरी और कुत्ते के बीच में विभेद नहीं कर पा रहा है, ठीक है। कुत्ते को कुत्ता कह रहा था, ब्राउन कलर का था, और ऐसे ब्राउन कलर की बकरी मिल गई तो उसको भी क्या कह रहा है, वो कुत्ता कह रहा है। तो इसे हम क्या कहेंगे, समावेशन, ठीक है। अगला क्या है, समायोजन। समायोजन क्या कहता है कि नई जानकारी के कारण, मतलब जो बच्चा पहले से जान रहा था, नई जानकारी के कारण पुरानी जानकारी में विरोधाभास होने पर विरोधाभास होने पर जानकारी को फिर से, यहाँ थोड़ा गलत है ध्यान दीजिएगा, जानकारी को फिर से जानकारी को फिर से व्यवस्थित करना क्या कहलाएगा, समायोजन। समाना तो है भैया, क्या करना है, समाना तो है, लेकिन एक योजना बना के। तो समायोजन को हम क्या कर सकते हैं कि कोई भी नई जानकारी आपके पास आई तो जो आपके पास पुरानी जानकारी थी उसमें कुछ न कुछ उन दोनों में टकराव हो रहा है, उन दोनों में क्या हो रहा है, विरोधाभास हो रहा है, उन दोनों में टकराव हो रहा है। तो जो पुरानी जानकारी है उसमें क्या करेंगे, नई जानकारी के आने के कारण पुरानी जानकारी में विरोधाभास होने पर फिर से व्यवस्थित करना, मतलब थोड़ा बहुत उसमें क्या करेंगे, चेंजेस करने के बाद उसे हम एक्सेप्ट करेंगे, तो क्या कहलाएगा, समायोजन। उनको तो हम अपने साथ रखेंगे लेकिन उनमें कुछ संशोधन करके रखेंगे, ठीक है। तो बात यहाँ समझ में आ गई, उसे कहते हैं समायोजन। जैसे मान लीजिए जो सिर्फ कोयल काली होती है, सिर्फ कोयल काली होती है, ये जानने वाला बालक बाद में कौवा देखने पर विरोधाभास स्थिति में आवाज़ में अंतर कर पाना। जैसे हमने कुत्ते का एग्जाम्पल दिया और बकरी का, तो इन दोनों में जो अंतर बालक नहीं कर पा रहा है, तो मतलब उन दोनों को एक साथ रख रहा है, इन दोनों में अंतर नहीं कर पा रहा है, तो ये समावेशन हो गया। लेकिन जब दोनों को आवाज़ के आधार पे, किसके आधार पे, आवाज़ के आधार पे अंतर कर लिया, तो क्या कहलाएगा, समायोजन। मतलब नई जानकारी में जब पुरानी नई जानकारी के कारण पुरानी जानकारी में कोई उल्लंघन उल्लंघन हुआ तो उसको क्या करेंगे, थोड़ा संशोधन करके उसको क्या करेंगे, एक्सेप्ट कर लेंगे, तो उसे कहेंगे समायोजन। तो आइए अगले पेज पे चलते हैं। अगला हमारा क्या होने वाला है, अगला है कि साम्य धारण। क्या है, साम्य धारण या संतुलन। संतुलन मतलब ये होता है, संतुलन मतलब ये होता है कि हम इसमें कहेंगे कि किसी विषम परिस्थिति में संतुलन आप कैसे बना सकते हैं। संतुलन बनाने के लिए या संतुलन की अवस्था में खुद को लाने के लिए समावेशन और समायोजन की बहुत ज़रूरत पड़ती है। मान लीजिए आपकी नई नई शादी हुई, क्या हुई भैया, आपकी नई नई शादी हुई, तो जो पहले आप अपनी मम्मी की बात पूरा सुनते थे, मानते थे, लेकिन कुछ दिनों बाद क्या हुआ, दो महीना, चार महीना, साल भर, एक साल, दो साल, चार महीना, जो भी गुजरा, तो किसी कारणवश तुम्हारे घर में, आपके घर में आपकी बीवी और आपके माता जी में, ठीक है, आपकी वाइफ और आपकी माता जी में किसी कारणवश बहस हो गया। क्या हो गया, किसी कारणवश बहस हो गया। माता जी चाह रही हैं कि हम घर में नहीं रहेंगे अगर ये रहेगी, और आपकी वाइफ चाह रही है अगर आपकी माता जी रहेंगे भैया तो हम घर में नहीं रहेंगे।
तो अब आपको संतुलन बनाना है। संतुलन मतलब क्या होता है? बैलेंस बनाना। आपको भली भांति पता है कि ना माता जी को छोड़ सकते हैं ना वाइफ को छोड़ सकते हैं, और रखना तो दोनों को है लेकिन दोनों एक साथ रहना चाहती नहीं है। तो ऐसे स्थिति में क्या करेंगे कि संतुलन की अवस्था में लाने के लिए, ध्यान सुनिएगा, संतुलन की अवस्था में लाने के लिए मम्मी की बात को कुछ एक्सेप्ट करेंगे और कुछ उनका विरोध करेंगे, कुछ वाइफ की बात को एक्सेप्ट करेंगे, कुछ उसकी बात को विरोध करेंगे। फिर उन दोनों में तुमने कहा, जैसे हमने बताया समावेशन, तो कुछ चीज़ों को डायरेक्ट आपने एक्सेप्ट कर लिया, तो डायरेक्ट एक्सेप्ट कर लिया तो हो गया समावेशन, अब थोड़ा उसमें संशोधित कर दिया आपने तो हो गया समायोजन। तो संतुलन की अवस्था में लाने के लिए या संतुलन की अवस्था में रहने के लिए या लाने के लिए तो कुछ जानकारी को डायरेक्ट आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा और कुछ में क्या करना पड़ेगा, संशोधन। कहीं बीवी का विरोध करे थोड़ा सा कि नहीं तुम यहाँ गलत कह रही हो, कहीं माता जी को बोले कि नहीं आप यहाँ सही नहीं बोल रही हैं, तब ऐसी स्थिति में जाके आप संतुलन की अवस्था में खुद को ला सकते हैं। तो जिसमें हमने क्या कहा कि यहाँ देखिए, एक संतुलित अवस्था जिसमें बालक जानकारी में कोई विरोध नहीं होता है, यह प्रक्रिया समावेशन और समायोजन द्वारा लाई जाती है। बात समझ में आ गई? संतुलन में आप कैसे रह सकते हैं? कहीं भी अगर आपको बैलेंस बनाना पड़ेगा तो दोनों पक्षों को सुनिए, और किसी पक्ष को बस एक तरफा अगर बात करेंगे तो वहाँ पर विरोध फिर से होगा। आप दोनों पक्षों को सुनिए, कहीं अगर झगड़ा वगड़ा हो गया तो दोनों पक्ष का सुनिए। किसी पॉइंट पे एक पक्ष वाले को कहीं रोकिए तो किसी पॉइंट पे एक पक्ष वाले को कहीं रोकिए, तब जाके आप झगड़े को संतुलित अवस्था में ला सकते हैं, नहीं तो ऐसे आप नहीं ला पाएंगे। आशा करता हूं दोस्त आप लोग को ये चीज़ें समझ में आ गई होंगी। नहीं आएगा तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, फिर से मैं कोई और एग्जाम्पल लेकर आपको समझाने की कोशिश करूंगा, लेकिन समझना बहुत ही जरूरी है। जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक क्वेश्चन जो है अच्छी तरह से आप समझ नहीं पाएंगे। अगला है वस्तु अस्थायित्व। वस्तु अस्थायित्व क्या होता है? वस्तु भले ना दिखे, वस्तु भले ना दिखे लेकिन वस्तु का अस्तित्व रहता है। जैसे में दिमाग में वस्तुओं की छाप बनाना शुरू कर देता है, जिससे कि छपी हुई वस्तु को ढूंढ लेता है। मतलब जो बच्चा है, एक स्थिति ऐसी आती है बच्चे की, एक एज ऐसा आता है कि उस एज में बच्चा के सामने से अगर वस्तु आंखों से उसके ओझल हो जाए फिर भी वो जानता है कि नहीं वस्तु कहीं ना कहीं है, और उनके दिमाग में उनकी क्या है, छाप बन जाती है और उसको ढूंढना स्टार्ट कर देते हैं। जैसे हम पहले एक हाथ में अगर कुछ लिए रहते हैं तो दूसरे हाथ से हम फेंक देते हैं, फेंकने के बाद कहते हैं कि नहीं ये सामान वहाँ गई वहाँ गई, लेकिन फिर भी बच्चा क्या है आगे से हाथ उठा के कहीं फेंकेंगे, फिर दूसरे हाथ में अगर आप बॉल ले लिए पीछे हाथ में तो भी बच्चा आपके पीछे आके देखता है, क्योंकि बच्चे को बच्चे के अंदर ये समझ एक अवस्था में आ जाती है जिसमें जान जाता है कि वस्तु भले उसकी आंख के सामने से दिखाई नहीं दे रही है लेकिन वस्तु कहीं न कहीं है और उस वस्तु को ढूंढने की कोशिश करता है। उसे हम क्या कहते हैं, वस्तु अस्थायित्व। ठीक है ना, वस्तु अस्थायित्व।
अगला है जीववाद। जीववाद क्या होता है कि बच्चे की, ध्यान दीजिएगा, जीववाद हम किसे कहते हैं, बच्चा जब सजीव और निर्जीव वस्तुओं में अंतर नहीं कर पाता है। एक एज या एक स्टेज ऐसी आती है कि जिसमें बच्चा क्या है कि सजीव और निर्जीव में अंतर नहीं कर पाता है और सभी वस्तुओं को क्या समझता है, जीवित समझता है। आप देखे होंगे जो शैशवावस्था में जो होता है, तो जब बच्चे दो साल के होते हैं, दो साल से कम के होते हैं, जीरो से दो साल के बीच के होते हैं, तो बच्चा क्या करते हैं, वो जो गुड़िया लेके जो खेलते रहते हैं, जो भी गुड्डा लेके खेलते रहते हैं, अगर उनको आप मार देंगे, जो उनकी गुड़िया होती है चाहे जो भी उनके टेडी बियर है, अगर उनको आप मारेंगे तो बच्चा भी रोने लगता है, ठीक है। और उसको फेंक देंगे तो बच्चा भी क्या करता है, रोने लगता है। कभी कभी उससे क्या करता है, वो बात करता है। तो वही एक अवस्था होती है जिसमें बच्चा सजीव वस्तु और निर्जीव वस्तु में अंतर नहीं कर पाता है, सभी चीज़ों को समझता है क्या है, सजीव है, ठीक है। तो अगला स्कीम, अगला पॉइंट क्या भैया, अगला स्कीम। अगर आपको स्पीड ज़्यादा लग रही है भैया तो आप थोड़ा सा स्पीड कम करके देख लीजिएगा, क्योंकि अगर स्पीड नहीं रखेंगे तो ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगी, जिससे फिर आपको देखने में थोड़ा सा बोरियत फील होगा। अगला हमारा पॉइंट है स्कीम। स्कीम क्या होता है, किसी काम को करने का सही क्रम या योजना। स्कीम मतलब किसी काम को करने का सही क्रम या योजना। जैसे आप देखते हैं बीमा एजेंट वाले हैं, आएंगे आपको बहुत सारी स्कीम दिखाएंगे कि भैया इसमें ये ज्वाइन कर लीजिए, आपको इतना पैसा हफ्ते का मिलेगा, ये नहीं समझ में आता तो ये ज्वाइन कर लीजिए, आपको जो है महीने में इतना मिलेगा। वो जो बार बार जो एक एक करके आपको दिखा रहा था वही क्या कहलाता है, स्कीम कहलाता है। तो बच्चे के दिमाग में, बच्चे के दिमाग में या बच्चे के ज्ञान में जो जानकारी स्टोर रहती है उसको क्या करते हैं, एक क्रम में रखना ही क्या कहलाएगा, स्कीम्स। और स्कीमा क्या कहलाएगा, जहाँ पे ये सारी जानकारी स्टोर होती रहती है, ठीक है, जहाँ पे बच्चे की सारी जानकारी, जो उसका पूर्व ज्ञान हो, जो खेल कूद के माध्यम सीखा हो, जो घर परिवार से जो नैतिकता, सामाजिक ज्ञान जो भी सीखा हो, वो जहाँ पे इन सब चीज़ों को स्टोर करके रखता है उसे क्या कहते हैं, स्कीमा। और उसी को बारी बारी एक एक करके क्रम में सजाता है या क्रम में उसको यूज करता है, उसे क्या कहते हैं, स्कीमा, ठीक है। अगर ऐसे नहीं समझ पा रहे हैं तो आप समझिए किचन है, क्या भैया आपका किचन। किचन में आपका नमक है, मसाला है, तेल है, हल्दी है, चावल है, आटा है, दाल है, सारी कुछ चीज़ें स्टोर है ना। तो जो किचन है, किचन में सभी वस्तु रखी गई हैं, तो आप समझिए को क्या हमारा स्कीमा है। लेकिन उन सभी वस्तुओं को यूज करके अगर मान लीजिए आपको सब्जी बनानी है, मान लीजिए आपको दाल बनाना है, मान लीजिए आपको चावल ही बनाना है, तो अगर हमको सब्जी बनाना है तो पहले क्या करेंगे, पहले कढ़ाई रखते हैं, कढ़ाई में फिर तेल डालते हैं, तेल गर्म हो जाता है, फिर क्या करते हैं, जो भी फ्राई करने के लिए चीज़ें रखी उसको डालते हैं, फिर इसके बाद आलू डालते हैं या सब्जी जो भी उसको डालते हैं, फिर उसके बाद मसाला, एक क्रम में हम चीज़ों को डालते हैं ना, तो वही कहलाएगा स्कीम। और जहाँ पे सारी चीज़ें स्टोर करके रखी गई वो क्या हो गया, स्कीमा। अब आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आ गए होंगे। तो जो चीज़ें मानव के दिमाग में पहले से स्टोर रहती हैं उसका प्रयोग करके किसी विषय के प्रति एक धारणा बनाना, बच्चे की जानकारी का छोटा छोटा खंडन, यह प्रकृति, ये क्या होती है, जन्मजात होती है। बच्चे की जानकारी का छोटा छोटा खंडन मतलब कितनी सारी चीज़ें यूज है। तो आप छोटे से मोटे में ये याद रखिए कि दिमाग में पहले से जो चीज़ें स्टोर रहती हैं उसे स्कीमा कहते हैं, फिर बच्चा उसको क्रम में यूज करता है तो उसे क्या कहते हैं हम, स्कीम्स कहते हैं। आप चलते हैं अगले पेज पे, ठीक है। समझ में नहीं आएगा भैया तो आप एक बार कमेंट कर दीजिएगा, फिर से मैं कोशिश करूंगा आपको बेहतर तरीके से समझाने के लिए। जो पॉइंट आपको ना समझ में आए बस उसी को। एक आता है इग्नोसेंट्रिज्म, ये है अहम केंद्रितता। क्या है? अहम केंद्रितता। अहम केंद्रितता। अब बच्चे, पता है बच्चे की एक स्थिति ऐसी आती है कि बच्चा लगता है ना कि बच्चे की एक स्थिति ऐसी लगती है कि उस समय बच्चा अपने आप को क्या समझता है कि जो मैं सोच रहा हूँ, बच्चा क्या समझता है भैया कि जो मैं सोच रहा हूँ या मैं जो कर रहा हूँ वो सब क्या है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप देखे होंगे कि जब बच्चे कहीं कोई खिलौना अगर उनको दे दिया जाता है खेलने के लिए और उस खिलौने को क्या करते हैं, वो तोड़ देते हैं, मतलब उसके नट बोल्टू जो भी होते हैं उसे क्या कर देते हैं, खोल देते हैं। आप खोलने के बाद वो खुद से उसे बनाने की कोशिश करते हैं। इसी को ने वैज्ञानिक नन्हा वैज्ञानिक कहते हैं। पियाजे क्या कहते हैं, ये बच्चे क्या हैं, नन्हे वैज्ञानिक हैं। अगर भैया उस स्थिति में कोई बच्चा है उसने क्या किया, अपने खिलौने को बिगाड़ दिया, अब बिगाड़ को उसको बना रहा है, अगर आप वहाँ चले गए कह देंगे कि दीजिए हम बना देते हैं, तो बच्चा आपको देगा नहीं। अगर वो खिलौना आप गलती से उसे छीन लेते हैं, गलती से वो खिलौना अगर आप उसे छीन लेते हैं तो रोने लगेगा या तो क्या करेगा, चिल्लाने लगेगा। तो उस समय बच्चा को ये लगता है कि जो मैं सोच रहा हूँ या मैं जो कर रहा हूँ वो सब क्या है, ठीक है भैया, आप इसमें हस्तक्षेप मत करिए, हमको मत बताइए कि नहीं क्या कैसे होने लगा, मुझे पता है कि ये खिलौना कैसे जुड़ेगा। उसे कहते हैं अहम केंद्रित। क्या कहते हैं? अहम केंद्रित। और दूसरा एक शब्द होता है आत्म केंद्रितता। वहीं पे दूसरा शब्द आता है कि आत्म केंद्रितता। मैंने दोनों शब्द को एक जगह लिया है क्योंकि कुछ लोग अहम केंद्रितता और आत्म केंद्रितता में समझ नहीं पाते हैं, इसलिए मैं दोनों शब्दों को क्या किया है, मैंने एक जगह लिया हुआ है। तो आत्म केंद्रितता क्या होता है? आत्मा मतलब अपने अंदर इंटरनल एनर्जी जो भी कह सकते हैं या अंतर आत्मा कह सकते हैं, ठीक है। तो बच्चे सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं। जब बच्चे सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं तो उसे कहते हैं क्या? आत्म केंद्रितता। क्या कहते हैं? आत्मकेंद्रितता। इसके एग्जाम्पल के लिए आप ये ले सकते हैं कि मान लीजिए अगर आपके घर में कोई छोटे बच्चे हैं, आ, कोई रिलेशन में से आता है, चाहे मामा आ गए चाहे भैया आ गए, कहीं कोई बाहर से मान लीजिए आता है, मामा आ गए, फूफा आ गए, मौसा आ गए, मौसी आ गई, कोई अगर बाहर से आता है आपके यहाँ घर पे रिलेशन में, तो अगर हाथ में डब्बा के मिठाई लेके आ रहा है या हाथ में कोई फल फ्रूट लेके आ रहा है, तो जो घर में जो बच्चे होते हैं, जो बच्चा सबसे पहले वहाँ पहुँचता है, क्या करता है, जो बच्चा दौड़ के सबसे पहले पहुँचता है वहाँ पे, उसके हाथ में जो मामा है चाहे भैया है जो भी है, वो क्या मिठाई का डब्बा उनके हाथ में पकड़ा देते हैं।
और बच्चा क्या करता है, वो मिठाई किसी को देना नहीं चाहता है, वो मिठाई किसी को देना नहीं चाहता, वो देता भी नहीं है। तो उसे हम क्या कहेंगे, आत्म केंद्रितता। वो मिठाई भले ही खराब क्यों ना हो जाए, दस दिन क्यों ना रखा रहे, अगर उसको आज़ादी दी जाए तो वो क्या है, मिठाई किसी को देगा नहीं किसी भी स्थिति में। तो उसे हम क्या कहेंगे, आत्मकेंद्रितता। और यही शब्द से उठा के ले गए कौन, लॉरेंस कोहलबर्ग, ठीक है, जिसको हम कहते हैं क्या, स्वार्थी बच्चा। अगला पॉइंट हमारा अपलटावीपन। क्या है अपलटावीपन? अपलटावीपन किसे कहते हैं? इसमें बच्चा वस्तुओं, संख्याओं, समस्याओं आदि को उलट पलट नहीं सकता। कहने का सेंस ये है कि एक अवस्था ऐसी आती है बच्चे के सामने कि आप दो प्लस तीन बराबर अगर पाँच बताए हैं, अगर आप गलती से भी क्या तीन प्लस दो पूछ देंगे तो बच्चा इस स्थिति में उसको सॉल्व नहीं कर पाता। इसे हम क्या कहते हैं, अपलटावीपन। जो चीज़ आपने उसको दिखाई, जो चीज़ आपने बच्चे को बताई, उसमें थोड़ा भी अगर आप बदलाव कर देंगे, ठीक है ना, जैसे थोड़ा बदलाव करेंगे तो क्या करेगा, वो उसको वापस स्थिति में नहीं ला सकता। जैसे मान लीजिए आपने बना दिया व, आपने क्या बनाया व, व से अगर आप क बना देंगे तो व को बच्चा भूल जाता है। आप कहेंगे भैया कि आप बनाओ क, तो ठीक है, बच्चे ने क्या बना दिया क, फिर उसने कहा कि इसको बना दो व, तो बच्चे क्या होते हैं, एक स्थिति ऐसी आती है कि क को पूरा इरेज करेंगे, क को क्या करेंगे, क को पूरा पूरा इरेज करेंगे, मतलब मिटाएंगे, मिटाने के बाद फिर वह बनाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आप चाहें तो बस केवल क्या है, साइड वाले को मिटा देंगे तो यहाँ से आपका क्या है, वह बन जाएगा। बस आप इसको मिटा देंगे तो यहाँ से क्या होगा, वह बन जाएगा। लेकिन बच्चे क्या हैं, इस चीज़ को नहीं जान पाते हैं और क्या करते हैं, वो पूरे को मिटाने की कोशिश करते हैं। इसे हम कहते हैं क्या, अपलटावीपन। अगला है भैया हमारा केंद्रीकरण। क्या है, केंद्रीकरण। केंद्रीकरण देखिए क्या है, केंद्रीकरण हम उसे कहते हैं कि एक समय पर एक ही वस्तु पे ध्यान दे पाना है, एक समय पर एक ही वस्तु पे ध्यान कर पाना क्या कहलाएगा, केंद्रीकरण। एग्जाम्पल के लिए ले सकते हैं हम कि मान लीजिए कोई बच्चा है आपके घर में, ठीक है, और आप जो है उस बच्चे को घर पे छोड़ के मार्केट जाना चाहते हैं एक आध घंटे के लिए, दो घंटे के लिए, ठीक है। तो आप अगर मान लीजिए आपकी अगर शादी हो गई है, आप अगर हस्बैंड वाइफ हैं, आपके घर में बच्चा है, तो बच्चे को छोड़ के अगर आप जाना चाहते हैं कहाँ, मार्केट जाना चाहते हैं, और आप घर में क्या है एक डॉगी पाल के रखे हुए हैं, चाहे बिल्ली, चाहे कुत्ता चाहे बिल्ली, कुछ तो पाल के रखे होंगे अगर आपको शौक है तो। तो मान लीजिए हमने क्या किया, कोई डॉगी पाल के रखा हुआ है, अगर हम घर से बाहर जा रहे हैं कुछ टाइम के लिए आसपास या पड़ोस में कहीं, तो हम कहते हैं बेटा तुम इस कुत्ते को ध्यान से देखना, ठीक है, तुम इस कुत्ते को ध्यान से देखना, जब तक हम बाहर से आएंगे तब तक तुम इस कुत्ते पर नज़र रखना, ठीक है। तुम्हारा काम यही है कि हम लोग जा रहे हैं बाहर और तुम ध्यान से उस कुत्ते को देखते रहना। तो उस स्थिति में क्या होती है कि पेरेंट्स लोग तो चले जाते हैं, अब कुत्ता क्या करता है, अरे वो जो आदमी और जो बच्चा है, बच्चा क्या करता है, कुत्ते पे ध्यान दिए रहता है। कुत्ता बेचारा पूरा बेड गंदा किया, कुत्ता क्या किया, पूरा बेड गंदा किया, टॉयलेट किया, बाथरूम किया, और यहाँ से वहाँ जो सामान है सबको बिखेर दिया है। लेकिन बच्चा क्या है, उस कुत्ते को देखता रहा। कुत्ता जहाँ जहाँ जाता था बच्चा उसके पीछे वहाँ वहाँ जाता था और उसको देखता रहता था। जब घर में लोग आए देखें तो पूरा सारा सामान बिखरा हुआ था। क्या हुआ था, सारा सामान बिखरा हुआ था, बेड भी गंदा था, ठीक है। तो उस समय क्या हुआ कि बच्चा आसपास की सारी चीज़ें तो नुकसान हो गई। अब उसके पापा पूछे ये सब कैसे हुआ, कुत्ता कहाँ गया, तो बच्चा बता दे कुत्ता तो आपके सामने ही बैठा है, क्योंकि कुत्ते पर नज़र रख ही रहा था। तो ऐसे स्थिति से क्या कहते हैं हम, केंद्रीकरण। सारी सामान उथल पुथल हो गई लेकिन बच्चे की निगाहें कुत्ते से हटी नहीं। तो एक स्थिति ऐसी आती है बच्चे के सामने, एक एज एक स्टेज ऐसा आता है जिसमें बच्चा केवल एक ही पक्ष पे ध्यान दे पाता है, उसे कहते हैं केंद्रीकरण। अब दूसरी बार जब उसके पापा या मम्मी बाहर जाएंगे तो बच्चे को बताएंगे कि तुम कुत्ते के साथ साथ और भी चीज़ों को ध्यान देना कि नुकसान न हो पाए, तो उसे कहेंगे विकेंद्रीकरण। केंद्रीकरण मतलब किसी एक चीज़ फोकस पर कर पाना, विकेंद्रीकरण एक समय पे कई वस्तुओं पर फोकस कर पाना, क्या आएगा विकेंद्रीकरण। आगे आएगा विकेंद्रीकरण, तो उसका मतलब आप समझ जाइएगा, एक ही जगह हम दोनों को बता दिए। आइए अगला देखते हैं संरक्षण का अभाव। संरक्षण के अभाव में क्या होता है भैया कि जब जब क्या करते हैं कि अगर कोई आपने बच्चे को कोई आकृति दिखाया, क्या किया आपने, आपने बच्चे को कोई चीज़ दिखाया और उसमें थोड़ा भी अगर आप चेंजेस कर देते हैं, क्या कर देते हैं, थोड़ा भी अगर आप बदलाव कर देते हैं, तो बच्चा क्या होता है कि जो पुरानी आकृति होती है उसे भूल जाता है। बच्चे को मान लीजिए कोई भी आपने तस्वीर दिखाया, कोई भी चीज़ आपने उसको दिखाया, अब बाद में क्या किया उसमें थोड़े से चेंजेस ला दिए, तो थोड़ा भी अगर उसमें चेंजेस लाएंगे तो बच्चा क्या करेगा, पुरानी आकृतियों को भूल जाता है। इसे हम क्या करते हैं, संरक्षण का अभाव। और संरक्षण मतलब क्या होता है, बचाव करना। संरक्षण मतलब क्या होता है, बचाव करना। अगला हमारा क्या है, अविलोमता। अविलोमता का मतलब क्या होता है, आपको जैसे हमने बताया अपलटावीपन। अपलटावीपन मतलब आप किसी प्रारंभिक बिंदु से अगर आगे निकल जाते हैं फिर वापस उस बिंदु पे नहीं आ पाते, उसे क्या कहेंगे, अपलटावीपन। मान लीजिए आपकी शादी हो गई है, आपकी शादी हो गई है, आपके कोई छोटा बच्चा है और आप हस्बैंड वाइफ सिंगल फैमिली आपकी है, जिसको हम एकल परिवार कहते हैं, तो ऐसे स्थिति में क्या होती है, घर की जो माता होती है वो क्या करती हैं, बच्चे को स्कूल ले जाके छोड़ती हैं।
तो बच्चे की एक स्थिति ऐसी आती है, बच्चे की एक स्थिति ऐसी आती है कि जब हम बच्चे को स्कूल लेके जाते हैं, स्कूल ले जाते हैं और स्कूल पे ले क्या करते हैं, बच्चे को छोड़ देते हैं, और बच्चा क्या करता है, वहाँ से स्कूल से बच्चा वापस घर नहीं आ पाता है, तो उसे हम क्या कहेंगे, अविलोम्यता। क्या कहेंगे, अविलोम्यता। फिर धीरे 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 एक स्थिति ऐसी आती है कि अगर पेरेंट्स घर के क्या है स्कूल पे छोड़ के आ जाते हैं बच्चे को, फिर भी जब छुट्टी होती है बच्चा क्या होता है, वहाँ से वापस घर आ जाता है। और एक एज ऐसी आती है स्टेज कि जिसमें क्या है, बच्चा वहाँ से घर पे वापस नहीं आ पाता है। जब घर वहाँ से वापस नहीं आ पाता है तो उसे कहते हैं क्या, अपलटावी अविलोम्यता कहेंगे। और जब बच्चा स्कूल से वापस घर अपने से आ जाए, उसे कोई लेने ना जाए, तो उसे क्या कहेंगे हम, विलोम्यता। अब सामाजिक संचरण, सामाजिक संचरण क्या होता है? सामाजिक संचरण, सामाजिक मतलब हो गया समाज में रहना, संचरण मतलब हो गया कि आप उसमें कैसे मूव कर रहे हैं, कैसे समाज में आप रह रहे हैं। तो जो बच्चा होता है ना, कि बच्चा क्या होता है कि स्वतः वातावरण और समाज में सक्रिय होकर सीखता है। मतलब बच्चे को आपको सिखाने की जरूरत नहीं है, बस बच्चे को क्या करिए कि आप ऐसा वातावरण दीजिए। आप बच्चे को अगर डॉक्टर बनाना चाहते हैं, अगर बच्चे को आप इंजीनियर बनाना चाहते हैं, मिला जुला के भैया बच्चे को आप जो कुछ भी बनाना चाहते हैं उसके आसपास वैसी ही चीज़ें रखिए जो आप उसे बनाना चाहते हैं। अगर आप उसे चाहते हैं कि बच्चा अच्छा पढ़े लिखे, तो हमेशा उसके इर्द गिर्द, उसके आसपास, उसके बेडरूम में या जैसे मतलब आसपास के लोग वैसे रखिए जिससे क्या हो, हमेशा शिक्षा का माहौल बना रहे तो बच्चा वैसा ही बनेगा। लोग नहीं कहते हैं जैसी संगत वैसी रंगत, तो यही बात बच्चों पे लागू होती है। अगर बच्चा को अगर बेहतर इन्वायरमेंट मिलेगा तो बच्चा बेहतर तरीके से सीखेगा और अच्छा काम करेगा। अगर आसपास के लोग अच्छे नहीं हैं, हमेशा उल्टी सीधी बातें कर रहे हैं, तो आप कितना भी कोशिश कर लीजिए, कितना भी कोचिंग लगा लीजिए, कितना भी वी I P school में भेज दीजिए, बच्चा कुछ नहीं कर सकता। अगर बच्चे को आप बेहतर बनाना चाहते हैं कि उसका उज्जवल भविष्य हो और लाइफ में चल के अपने जीवन को और बेहतर तरीके से बिता सके और हमें भी कुछ काम, मेरे लिए भी कुछ करे, तो आपको भैया शुरू से ही, आपको जब बच्चा छोटा है तभी से आपको ध्यान देना पड़ेगा कि वो कैसे लोगों के बीच उठ बैठ रहा है और कैसे लोगों के बीच नहीं, ठीक है, क्योंकि उसको सही गलत का तो पता ही नहीं है। एक स्थिति ऐसी आती है कि बच्चे के अंदर नैतिकता होती नहीं है। नैतिकता मतलब होता है कि जो सम्मान करना, ये चीज़ें नहीं होती। जैसे बच्चे जब छोटे होते हैं, शैशवावस्था के होते हैं, जब बच्चे जीरो से दो साल के होते हैं, अगर मम्मी बोल दी पापा को मार दो तो पापा को मार देते हैं, पापा बोले मम्मी को मारो तो मम्मी को मार देते हैं। तो ऐसे स्थिति में क्या होता है, उनके अंदर नैतिकता पूरी तरह से गायब होती है। तो आपको समझ में आ गया होगा सामाजिक संचरण क्या होता है। समाज में रहने से ही आपको सामाजिकता का ज्ञान होगा। अगर आप अकेले अकेले रहेंगे तो आपको पता ही नहीं चल पाएगा कि समाज में हो क्या रहा है। और समाज का निर्माण कैसे होता है, लोगों से, समूहों से, दो या दो के अधिक लोगों के मिलने से।
अब अगली पॉइंट सक्रिय। अगली पॉइंट क्या भैया? सक्रिय। सक्रिय क्या होता है? किसी वस्तु को बिगाड़ के ठीक करने की क्रिया को क्या कहते हैं? संक्रिया। अगर यही पॉइंट आपको मैथ में मिल जाए तो इसका मतलब होता है जोड़ घटाना गुणा भाग। अगर ये आपको साइकोलॉजी में मिल जाए पियाजे के अकॉर्डिंग, तो इसका मतलब ये होता है कि बच्चे क्या होते हैं, नन्हे वैज्ञानिक होते हैं। पहले चीज़ को खुद ही तोड़ेंगे और फिर खुद ही बनाते हैं। अगर थोड़ा भी अगर उसमें छेड़खानी करेंगे तो और तोड़ेंगे और रोना स्टार्ट कर देंगे। जब बच्चा एक स्थिति ऐसी आती है, एक एज उसको होती है, उसकी एक एज होती है कि उस एज में वो किसी की बात सुनना ही नहीं चाहता है, ठीक है। कार्य कारण, और बच्चा हर कार्य के पीछे का कारण जानना चाहता है। अगर उसको आप क्या दे दिए, उसको आपने दे दिया कार खरीद के दे दिया, आपने उसे हेलीकॉप्टर खरीद के दे दिया खिलौने वाला, तो जब हेलीकॉप्टर उड़ता है, जब वो कार बार बार चलती है, तो बच्चा जानना चाहता है कि आखिर कार चल कैसे रही है, आखिर ये जहाज उड़ कैसे रहा है, हेलीकॉप्टर उड़ कैसे रहा है। उसको जानने के चक्कर में क्या करता है, उसे पूरी तरह से बिगाड़ देता है। और फिर से बिगाड़ने बिगाड़ने के बाद क्या करता है, उसे बनाने की कोशिश करता है। तो ये हो गए आपके पियाजे के महत्वपूर्ण शब्द। अब हमारा होने वाला है क्या कि पियाजे की कौन कौन सी अवस्था है, किस किस एज में बच्चा क्या क्या करता है। जीरो से दो साल का बच्चा क्या करता है, उससे बड़ा बच्चा होता है तो क्या करता है, फिर उससे बड़ा बच्चा होता है तो क्या करता है, उसकी कैसी हरकत होती है, क्या उसमें किस किस चीज़ पे उसको इंटरेस्ट आता है, किस चीज़ पे वो ज़्यादा झुकाव रखता है, इन सभी पक्षों के बारे में अब हम बात करने वाले हैं। तो पियाजे ने तीन सिद्धांत दिए, एक संज्ञानात्मक, ठीक है ना, बच्चे ने तीन दिए हैं, एक दिया है संज्ञानात्मक, दूसरा दिया नैतिकता विकास, तीसरा दिया भाषा विकास। भाषा विकास को हम आपको अभी यहीं बता दे रहे हैं, और नैतिक विकास मैं आपको पढ़ाऊंगा नहीं, क्योंकि हमने जितने भी सारे एनालिसिस किए हैं क्वेश्चन के, जितने भी हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखे हैं, वहाँ पे जो है नैतिक विकास से आपको क्वेश्चन नहीं आया है। नैतिक विकास से बस क्वेश्चन आता भैया तो आपका कोहलबर्ग से आता है, और पियाजे का जब भी क्वेश्चन आएगा इनकी अवस्थाओं से आएगा, अवस्थाओं के अंदर क्या चेंजेस आ रहे हैं उससे आएगा। तो चलिए बात को आगे बढ़ाते हैं। तो यह है संज्ञानात्मक विकास। पहले ये देखते हैं भाषा विकास का सिद्धांत क्या कहता है। पियाजे कहते हैं कि भाषा बच्चे में, पियाजे क्या कहते हैं कि विचार पहले आता है। क्या आता है? विचार पहले आता है, और भाषा कब आती है? भाषा बाद में आती है। ठीक ठीक है। इसके लिए हम एग्जाम्पल क्या ले सकते हैं? विचार क्या आता है? पहले आता है, और भाषा क्या आती है? बाद में। तो यहाँ पे हम एक एग्जाम्पल लेना चाहे तो ले सकते हैं कि मान लीजिए एक डॉक्टर द्वारा, एक डॉक्टर ने क्या एक मरीज को क्या, ठीक है ना, ध्यान सुनिएगा, अगर एक प्रेमी एक प्रेमी अपने प्रेमिका से कहता है, कि तुम पागल हो। एक प्रेमी अपने प्रेमिका से कहता है कि तुम पागल हो, तो इस स्थिति में चाहे वो प्रेमी हो चाहे प्रेमिका, क्या होती है उसमें खुश होने लगते हैं। ठीक है, क्या होते हैं, बहुत खुश होते हैं। लेकिन अगर वहीं पे लेकिन अगर वहीं पे एक डॉक्टर अगर एक मरीज को कह दे कि तुम पागल हो, क्या कह दे कि तुम पागल हो, तो इस स्थिति में पूरे घर परिवार वाले क्या होते हैं, परेशान हो जाते हैं। तो जो डॉक्टर कहा उसके पीछे का विचार कुछ अलग था, जो यहाँ एक प्रेमी प्रेमिका से कहती है इसके पीछे क्या विचार कुछ अलग है। तो पियाजे कहते हैं भैया कि विचार पहले आता है, भाषा बाद में आती है। और यहीं पे ले वाइगोत्स्की कहते हैं कि पहले भाषा आता है, फिर इसके बाद क्या आता है, विचार आता है। ठीक है, आइए पढ़ते हैं संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को। तो संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के प्रमुख अवधारणा, तो इसकी अवधारणा क्या है, पियाजे की अवधारणा क्या है? ये कहते हैं कि मानव शिशु, देखिएगा ध्यान से भैया, मानव शिशु जन्म से ही वातावरण की अनिश्चितता को दूर करने के लिए अनुकूलन करता है। मतलब बच्चा क्या है, हमेशा वातावरण से क्या करता है, लड़ता रहता है। <clears throat> अगला है संज्ञानात्मक असंतुलन की स्थिति में समायोजन समावेशन द्वारा फिर से संतुलन बनाता है। तो हमने आपको पहले ही बताया कि संतुलन की अवस्था में लाने के लिए, साम्य धारण की स्थिति में आने के लिए आप जो है समावेशन और समायोजन दोनों की जरूरत पड़ती है। ये देखिए, संतुलन सिर्फ अपूर्व अनुभव पर नहीं बल्कि शारीरिक परिपक्वता, शारीरिक परिपक्वता, स्नायुमंडल, संवेदी अंगों तथा पेशी अंगों के पर भी निर्भर करता है। जहाँ पे मम्मी अरे जहाँ पे माताजी और वाइफ के बीच में संतुलन डालना है तो देखेंगे कि हम जिसके तरफ देख के बोलते हैं, मतलब जि, जिसके जिसको हम बोलते हैं, आप कभी ने ध्यान दिया होगा आप लोगों ने कि हम जिसको बोलते हैं सभी की निगाहें निगाहें उसकी तरफ होती हैं और जिसको आप बोलते हो उसकी निगाहें आपकी तरफ होती हैं। तो आप बस बोल के संतुलन की स्थिति में नहीं ला सकते हैं, आपको कुछ अपने संवेग का प्रयोग करना पड़ेगा, कुछ तो हाथ और शरीर का भी प्रयोग करना पड़ेगा जिससे संतुलन की अवस्था में ला सकते हैं। अगर आप अपने वाइफ को डांट रहे हैं तो आपके वाइफ की तरफ आपकी माताजी का ध्यान होगा और आपका भी, और आपकी वाइफ का ध्यान आपकी तरफ होगा। तो मुंह से डांटते रहिए। क्या करते हैं लोग ऐसी स्थिति में, मुंह से डांटते रहते हैं और क्या करते हैं, आंखों से या हाथों से इशारा करते रहते हैं कि कोई बात नहीं, मम्मी को हम कुछ बोल नहीं सकते, वो बड़ी हैं, बाद में हम बात को समझ लेंगे। ठीक है, तो ऐसे स्थिति में क्या करते हैं, आप संतुलन ला सकते हैं। तो आप कहीं ना कहीं संवेग का भी यूज करिए, ठीक है, शारीरिक क्रियाओं का यूज करके। केवल क्या है, ज्ञान के आधार पे, केवल ज्ञान के आधार पे हम संतुलन की स्थिति में नहीं ला सकते हैं। हमको वहाँ पे संवेगों का भी यूज करना है, शरीर का भी यूज करना है, तब क्या है संतुलन की स्थिति में हम जल्दी से आ सकते हैं।
अगला है साम्य धारण से ही संज्ञानात्मक विकास की अवस्था बनती है। मतलब जब आप संतुलन की अवस्था में आ जाएंगे तभी आपका संज्ञानात्मक विकास होता है। अगली पॉइंट देखते हैं क्या होने वाला भैया हमारा, चार हो गया, पेज नंबर पाँच। अब यहाँ देखिए इनके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु हैं। कौन कौन? पियाजे की सभी अवस्थाएं क्या हैं? गुणात्मक हैं। किसी भी अवस्था का ना तो क्रम बदला जा सकता है ना ही गुण बदला जा सकता है, कि उनके सभी चरण क्या होते हैं? स्थिर होते हैं। किसी भी चरण के गुण और दूसरे चरण में नहीं पाए जाएंगे, मतलब किसी भी चरण के गुण दूसरे चरण में नहीं पाए जाएंगे। पियाजे के चरण जरूरी नहीं है कि उनके बताए गए उम्र में ही आएगा। मतलब पियाजे ये कहते हैं कि मैंने जो एज लिखा है आपको कि इस एज में बच्चा ये काम करेगा, इस एज में बच्चा ये काम करेगा, तो ज़रूरी नहीं है कि बच्चा उसी एज में वही काम करेगा। कभी कभी उससे पहले भी कर सकता है, कभी कभी उससे बाद में भी कर सकता है। तो आप कहेंगे ऐसा क्यों? ऐसा भैया इसलिए होता है कि कभी कभी किसी को बेहतर इन्वायरमेंट मिल जाता है और साथ में आनुवंशिकता लक्षण भी उसके बेहतर होते हैं, तो उसका विकास कभी कभी जल्दी से होता है और तेज़ से होता है। और कभी कभी आनुवंशिकता बेहतर मिलता है लेकिन क्या है वहाँ पे आपको वातावरण बेहतर नहीं मिल पाता है, इसलिए वहाँ पे विकास कभी कभी कम होता है। और विकास हमने आपको पीछे पढ़ाया कि निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, लेकिन कभी ज़्यादा कभी कम। अगला ये कह रहे हैं कि सिद्धांत के बालक वातावरण सक्रिय खोजबीन, मतलब जहाँ वैज्ञानिक खोजबीन, मतलब जहाँ वैज्ञानिक दृष्टिकोण, जहाँ रचनात्मक, जहाँ सृजनात्मक, जहाँ खोजबीन, जहाँ अन्वेषण, जहाँ ह्यूरिस्टिक, ये सब दिखे तो समझिए वो ऑप्शन क्या होते हैं आपके सही हैं। आपको मैंने नेगेटिव और पॉजिटिव वर्ड का हमने वीडियो पहले ही डाल रखा है, तो उसको आप लोग एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। अब यहाँ से स्टार्ट होता है भैया आपका खेल। पहली अवस्था क्या है? संज्ञानात्मक विकास की पहली है। इसको कई नामों से जानते हैं, संवेदी पेशी अवस्था, ठीक है, इंद्रियगामक, इंद्रियजनित, ठीक है, या पेशी अवस्था। ये जो होती है जीरो से दो वर्ष, कितनी होती है? जीरो से दो वर्ष। इस अवस्था की जो एज होती है क्या होती है? जीरो से दो वर्ष। इसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं? प्रतिवर्ती क्रियाएं जैसे चूसना, निगलना इत्यादि, अनुकरण, माँ पा बा बोलना। जो जीरो से दो साल के बच्चे होते हैं वो क्या है, एक एक शब्द के शब्द नहीं, एक एक लेटर बोलना स्टार्ट, जैसे माँ पा बा, ये सब बोलना स्टार्ट कर देते हैं। और इनके अंदर मूल प्रवृत्ति व्यवहार पाए जाते हैं, मूल प्रवृत्त्यात्मक व्यवहार पाए जाते हैं, जैसे हंसना, रोना, ये क्या होता है? इनका जन्मजात होता है। अगला कह रहा है वस्तु अस्थायित्व, ठीक है, प्राथमिक, देखिए वस्तु अस्थायित्व, स्मृति आधारित अधिगम, मानसिक निरूपण, संकल्पना निरूपण, ठीक है ना, और यहाँ पे हो जाएगा काल्पनिक खेल। ये सब किस अवस्था में पाए जाते हैं? इसमें इसमें बच्चे जो है ना कहानियाँ वहानियाँ सुनना बहुत पसंद करते हैं, काल्पनिक काल्पनिक खेल। आपके जो एग्जाम में पूछ रहा है बार बार ये चीज़ पूछा गया आपको।
ठीक है, पूछा क्या गया है? अनैच्छिक क्रिया, सहज क्रियाएं, इंद्रियों के द्वारा अधिगम, इंद्रियों के द्वारा अधिगम। इस पॉइंट को आप लोग जरूर याद रखिएगा। इसको किसको याद रखना है आपको? इन तीनों पॉइंट को। आपको ये क्या है मिल जाएगा, क्या मिल जाएगा? ये तीन पॉइंट आपको मिलने वाला एग्जाम में। अनैच्छिक क्रियाएं, सहज क्रियाएं, ठीक है, इंद्रियों के द्वारा प्राथमिक अनुभव, मतलब बच्चा शुरुआती दौर में किससे सीखता है? अपने ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से। किससे? ज्ञानेंद्रियां। और ज्ञानेंद्रियां क्या क्या होती हैं? उनकी पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं। कौन कौन सी? आँख, कान, त्वचा, मुंह, नाक। ठीक है ना, आँख, कान, नाक, मुंह, जीभ, त्वचा, ये सब पांच ज्ञानेंद्रियां होती हैं। आँख, कान, नाक, मुंह, जीभ। तो ये आपको याद रखिए। देखिए सबसे बड़े अंग क्या होते हैं? त्वचा होते हैं। आँख हो गया, ठीक है, कान हो गया, नाक हो गया। तो आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, इन्हीं पांच ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से बच्चा शुरुआती दौर में सीखता है। अगला देखते हैं, आप थोड़ा सा स्पीड बढ़ाएंगे भैया, ठीक है। अब इसके बाद हम लेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को। दूसरी अवस्था है दो से सात वर्ष। दूसरी अवस्था क्या है? दूसरी अवस्था आपको देख रहे क्या, दो से सात वर्ष। पियाजे ने इसे दो भागों में बांटा है। पहला क्या बांटा है? पूर्व संप्रत्यात्मक अवस्था, जिसे क्या कहते हैं? दो से चार वर्ष। ये कितने होती है? ये दो अवस्था में बांटा इन्होंने, एक दो से चार और दूसरा चार से सात। ठीक है, इस अवस्था में बालक सूचकांक का गुण आ जाता है। मतलब सूचकांक मतलब इसमें क्या है? चिन्ह और संकेत, जिसमें क्या है? संकेत एवं बिंदु, मतलब चिन्ह और संकेत बच्चा समझने लगता है जो दो से चार वर्ष के एज में। पियाजे इस अवस्था को दो सीमा माना, क्या माना है? जीवात आत्म केंद्रितता। ठीक है ना। जब लड़का दो से चार साल का होता है ना, तो उसमें सभी चीज़ों क्या समझता है कि जीवित है। और आत्मकेंद्रितता मतलब बच्चा सिर्फ अपने बारे में सोचता है। जब घर में बच्चा कोई मिठाई ले लेता है या कोई भी खाने पीने वाली सामान अगर वो ले लेता है, अगर भैया वो दो से चार साल का है तो समझिए वो सिर्फ सिर्फ अपने बारे में सोचेगा और किसी के बारे में नहीं सोचेगा। बात समझ में आ गई? और सभी वस्तुओं क्या समझेगा? जीवित समझेगा। कभी कभी अपने गुड्डे को भी क्या है वो खाना खिलाता है, कभी कभी अपने गुड्डे को भी क्या है वो पानी पिलाता है। और इस अवस्था में बच्चा जो है कब, क्यों, कैसे, कहाँ, इन सभी क्वेश्चनों को बार बार पूछता है। जैसे ही आप अभी एक क्वेश्चन का उसके आंसर देंगे तब तक उसके पहले उसका दूसरा क्वेश्चन तैयार होता है। उसकी क्वेश्चन की लड़ी लगी रहेगी, मतलब झड़ी कह सकते हैं। वो क्वेश्चन आपसे लगातार पूछता जाएगा, भले आप आंसर आधा अधूरा क्यों ना बताते हो।
अगला क्या है, चार से सात वर्ष। चार से सात वर्ष में क्या होता है, संरक्षण का अभाव, अभी हमने पढ़ाया आपको, अपलटावीपन, क्रम गिनना, वर्णमाला इत्यादि की शुरुआत, केंद्रीकरण। इसमें क्या है, खेल की भावना आ जाती है चार से सात वर्ष में। अब कौन से खेल खेलते हैं, दूल्हा दुल्हन, शिक्षक शिक्षिका, पोस्टमैन, पुलिसमैन, अभिनेता, ये हीरो बनने की इच्छा, ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब इसी अवस्था में बच्चे सीखने लगते हैं। आगे बढ़े, लास्ट पेज आपका है और इसके बाद फिर हम लेंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो इसमें क्या है, ये होती है ठोस और मूर्त अवस्थाएं। इसे ठोस कहते हैं या मूर्त अवस्था कहते हैं। ये सात से ग्यारह साल की होती है। कितनी होती है, सात से ग्यारह साल के बच्चे देखिए क्या करते हैं, जो चीज़ें बताएंगे वो उसको याद रखते हैं। पलटावीपन, एक समय में कई वस्तुओं पर ध्यान दे पाते हैं। इनके अंदर क्या है, तार्किक चिंतन की शुरुआत होती है, मतलब ये चिंतन करना स्टार्ट कर देते हैं इस अवस्था में। जब बच्चा सात से ग्यारह साल का होता है तो सभी चीज़ों को सोचने समझने लगता है, ठीक है। और जो भी कार्य कारण का पता लगाता है, क्रम, वर्गीकरण, देखिए श्रृंखला, क्रम परिपक्वता, जोड़ घटाना, गुणा भाग, माप तौल, क्या होता है, माप तौल, क्षेत्रफल, आयतन, प्रतिवर्ती, संचलन, संक्रामकता, वर्तमान, इस पॉइंट को याद रखिएगा, वर्तमान, भूतकाल, भविष्यकाल के बारे में क्या है, स्पष्ट रूप से समझ जाता है कि भूतकाल क्या है, भविष्यकाल क्या है और वर्तमान काल क्या है, कौन बीता हुआ कल है, कौन आज है, को कौन आने वाला कल है, उन सब के बारे में बच्चा सात से ग्यारह साल का जब होता है तो जानने लगता है कि कल क्या हुआ, आज क्या हो रहा है, कल क्या हो सकता है, थोड़ा थोड़ा वो कल्पना करने लगता है, ठीक है। विभेदीकरण मतलब दो लोगों में तुलना करने लगता है कि कौन सही है कौन गलत है, कौन मेरे लिए सोच रहा है, कौन मेरे बारे में नहीं सोच रहा है। और नाम द्वारा समझने लगता है, मतलब नाम से ही जान जाता है कि इसका नाम ये है तो ये किस किस काम में आती है, कैसे कैसे, इसके बारे में थोड़ा बहुत वो जानने समझने लगता है। अगली पॉइंट है क्या हमारा, औपचारिक या अमूर्त। अगला क्या है, औपचारिक या अमूर्त। और इसमें क्या है, ग्यारह से पंद्रह वर्ष की होती है। ये कितनी की होती है, ग्यारह से पंद्रह वर्ष। इसमें क्या होता है, इसमें अमूर्त चिंतन मतलब कल्पना करना, जो चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं उसके बारे में भी सोचना। बात समझ में आई? जो चीज़ें नहीं दिखाई देती हैं उसके बारे में भी सोचना क्या कहलाएगा, अमूर्त चिंतन। इसमें सभी पॉइंट को याद कर लीजिए आप लोग। न्याय के प्रति समझ स्थापित करना, ठीक है, सामाजिक मुद्दों पर विचार करना, अपसारी चिंतन, तार्किक चिंतन में परिपक्व संकल्पना चिंतन, वस्तुनिष्ठता, वास्तविकवादी चिंतन। इसमें जो भी शब्द आपको नहीं समझ में आएंगे आप कमेंट में जरूर पिंग कर दीजिएगा, मैं उसको दोबारा समझा दूंगा आपको। परिकल्पनात्मक रूप से सोचना, परिकल्पनात्मक मतलब जो चीज़ें न दिखें उसके बारे में भी सोचना। जैसे ये हो गया अमूर्त चिंतन को हम क्या कर सकते हैं, परिकल्पनात्मक चिंतन कह सकते हैं। इसमें काल्पनिक व काल्पनिक भी हो गया, और इसमें नियम कानून के बारे में सब बना सकते हैं और जान सकते हैं।
तो ये तो थी हमारी थ्योरी, और यहीं पे हमारा थ्योरी ख़त्म होता है। अब इसके बाद हम क्या लेते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को लेते हैं। ठीक है, आप ध्यान से अगर थ्योरी को देखे होंगे, समझे होंगे, तो आपको क्वेश्चन करने में बहुत आसानी होगी, ज़्यादा टेंशन लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। मैं आपको नैतिक विकास नहीं पढ़ाया हूँ पियाजे का, याद रखिएगा। मैंने नैतिक विकास इसलिए नहीं पढ़ाया क्योंकि नैतिक विकास से आपके क्वेश्चन आ नहीं रहे हैं, इसलिए मैंने नैतिक विकास को नहीं पढ़ाया। लेकिन जो पिछली बार मैंने पढ़ाया था उसमें मैंने नैतिक विकास को टोटल पढ़ाया हुआ है, पियाजे को कंप्लीट पढ़ाया हुआ है। अगर चाहते हैं कि पूरा अगर आप उसको फिर से देखना तो आप पिछले वीडियो में प्ले लिस्ट में जाके पूरा देख लीजिएगा, नहीं तो जितना मैं पढ़ाया हूँ इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पे कि मैंने टोटल क्या है थर्टी एक क्वेश्चन, कितना हमने अड़तीस क्वेश्चन लिया है। हमने कितना क्वेश्चन लिया है, अड़तीस क्वेश्चन। और जितना हमने पढ़ाया है उससे अगर आपका एक भी क्वेश्चन बाहर जाएगा तो कहिएगा, ठीक है, एक भी क्वेश्चन आपके बाहर जाने वाले नहीं है। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, अब बताइए इसका क्या सही होगा। अब तक तो आपने क्वेश्चन को रीड कर लिया होगा, तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। करा यह मान्यता भी भौतिक वस्तुओं जैसे गुड़िया कार में सजीव, अभी हमने बताया सजीव गुण होते हैं, क्या कहलाती हैं, तो कौन से कहलाएगा भैया? वर्गीकरण मतलब तुलना करना, केंद्रीकरण मतलब किसी एक पक्ष पे ध्यान दे पाना, पदानुक्रमिक सोच मतलब क्रम में सोचना, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या हो जाएगा, हमारा जीववाद हमारा यहाँ पे सही हो जाएगा, ठीक है। अगर केंद्रीकरण की बात की जाए तो आपका केंद्रीकरण जो होगा, आपका जो केंद्रीकरण होगा किसमें जाएगा, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। ये किसमें जाएगा, जो आपकी अवस्था आती है दो से सात वर्ष, किसकी आती है, दो से सात वर्ष। मैं थोड़ा सा पेन को और छोटा कर लेता हूँ। किसमें आएगा, दो से सात में, ठीक है। वर्गीकरण आपका किसमें आ जाएगा, वर्गीकरण आपका आ जाएगा सात से ग्यारह। ये कितने में आएगा, सात से ग्यारह में। और आपसे जो पूछा है क्या पूछा है, जीरो से दो साल, ठीक है। बार बार मैं आपको हिंट करते जाऊंगा, आपको क्वेश्चन समझ में आ जाएगा। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए, बताइए इसका क्या होगा। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवधारणा तीन से छः वर्ष, क्या पूछ रहा है, तीन से छः वर्ष, तो कहीं ना कहीं पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को पूछ रहा है। तो देखिए जो संरक्षण होता है भैया आपका, ये जो संरक्षण होता है किस अवस्था में जाता है, सात से, ये सात से ग्यारह वाले में आता है। किस में आता है, सात से ग्यारह वाले में। अनुक्रमता, ठीक है, अनुक्रमता और आपका वाला सांकेतिक प्रतिनिधित्व और तार्किक तार्किक अनुप्रयोग, तार्किक अनुप्रयोग किस में आ जाएगा, ये तो आपको लास्ट वाले में आ जाएगा, किसमें, ग्यारह से पंद्रह वाले में। किसमें आ जाएगा, ग्यारह से पंद्रह वाले में।
तो बताइए, दो तो तुमने ऐसे ही बता दिया, आप बी और सी में बताइए आपका क्या सही होगा। तो तीन से छः वर्ष में क्या होता है, बच्चे जो है कि ये आपका जो है कि आएगा दो से चार वाले में, किस में आएगा, दो से चार वाले में, ठीक है। इसके बाद चार से क्या होता है, सात, ये दो से चार वाले में आपके आ जाएंगे। इसमें क्या होता है, जिसमें बच्चा संकेत और क्या है बिंदु को शामिल करते हैं, मतलब इन सब चीज़ों को जानना स्टार्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा हमारा, सी। अनुक्रमता मतलब आप किस में आ जाएगा, ये इसी में आ जाएगा, क्या, सात से ग्यारह में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बताइए इसका क्या सही होगा। आप लोग अपना आकलन भी करते रहिएगा, ठीक है। कह रहे जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे किस अवस्था में वस्तु को श्रेणियों में व्यवस्थित, किसमें भैया, श्रेणियों में व्यवस्थित। तो श्रेणियों के लिए क्या हो जाएगा बताइए, श्रेणी मतलब समझ रहे हैं ना, हम्म क्या करना, श्रेणियों में व्यवस्थित करना। संवेदी गामक अवस्था होगा नहीं। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में क्रम होता है, क्रम गिनना, वर्णमाला इत्यादि की शुरुआत होती है। लेकिन श्रेणियों का मतलब होता है जिसमें पहाड़ा जान जाए। तो पहाड़ा किसमें जानता है, जिसमें जोड़ घटाना गुणा भाग जान जाए। और जोड़ घटाना गुणा भाग किसमें जाता है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। यह क्या होता है, जीरो से दो वर्ष। यह क्या होता है, दो से सात वर्ष। यह क्या होता है, सात से ग्यारह वर्ष। ये क्या होता है, ग्यारह से पंद्रह या उससे ऊपर कह लीजिए। तो यहाँ क्या से हो जाएगा हमारा, यहाँ पे हो जाएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अगला देखते हैं, कॉपी पेन लेके बैठिए, हर क्वेश्चन को एक तरफ से देखते चलिए और देखिए आपको कितना सही हो रहा है। जीन पियाजे का जीन पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक विकास संज्ञानात्मक मानसिक अवधारणा के वर्णन के लिए किया गया था। मानसिक अवधारणा, मानसिक अवधारणा बताइए। ये आपका लेवाइगोस्की का है, वस्तु अस्तित्व पियाजे का है, ठीक है, स्कीमा भी पियाजे का है, समवर्ती विकास ये भी क्या है, लेवाइगोस्की का है। तो बचा आपका बी और क्या बचा आपका सी। तो बताइए, कह रहा है कि जीन पियाजे जीन पियाजे द्वारा संज्ञानात्मक मानसिक विकास, तो यहाँ पे क्या से होगा, मानसिक अवधारणा के लिए क्या से हो जाएगा हमारा, स्कीमा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, पांचवा बताइए क्या होगा।
आप लोग चेक करते रहिए कि आप लोग कितना क्वेश्चन से हुआ। अगर एक भी क्वेश्चन मैंने जितना पढ़ा अगर उससे एक भी क्वेश्चन इधर उधर जाएगा तो कहिएगा। आपका आज के वीडियो से दो से तीन नंबर का क्वेश्चन है। सीटेट का जो आपका एग्जाम होगा दो से तीन नंबर, दो नंबर तो फिक्स है, कभी कभी आपको तीन नंबर का भी यहाँ से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चनों में हम जाके चेक करें कि ये क्वेश्चन कहाँ कहाँ दिया है, तो क्वेश्चन नंबर फोर और क्वेश्चन नंबर फाइव चेक करिएगा, वो आपको मिलेगा जीन पियाजे से रिलेटेड। क्या होगा इसमें भैया? अब आप लोगों ने ट्रिक लगा लिया होगा। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे किस अवस्था में बीते हुए, यही अभी हम आपको लिखवाया था, वर्तमान, भविष्य और, ठीक है, वर्तमान, ये कह रहे बीते हुए मतलब भूत, वर्तमान और भविष्य के बारे में स्पष्ट रूप से जानने लगता है। अभी हम आपको बताए थे। तो बताइए किस अवस्था में, संवेदी या पूर्व संक्रियात्मक या मूर्त में? तो आपका यहाँ क्या सही होने वाला है? मूर्त में। मूर्त की अवस्था में बच्चा जानने लगता है कि क्या प्रेजेंट है, क्या पास्ट है और क्या फ्यूचर होने वाला है। अब बताइए, जीन पियाजे के सिद्धांत में चिंतन की बुनियादी निर्मित निर्मितियों को किस रूप में जाना जाता है? अवधारणा, संकेत, स्कीमा, सहज क्रियाएं। कह रहे बुनियादी निर्मितियों, ठीक है ना, किस रूप में जाना जाता है? बुनियादी भैया हम उससे कह सकते हैं जो हमारे दिमाग में पहले से क्या हो, स्टोर हो, और जो हमारे दिमाग में पहले से स्टोर था उसे क्या कहते हैं हम? स्कीमा कहते हैं। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार निम्न में से किस चरण पर बच्चे वस्तुओं को वर्णित करने के लिए संकेतों का इस्तेमाल, ये भैया किसका इस्तेमाल? संकेत का। तो संकेत का इस्तेमाल किस अवस्था में करते हैं? संकेत का इस्तेमाल किस अवस्था में करते हैं? आपका संवेदी दिया है तो किस अवस्था में करते हैं, जल्दी बताइए। संवेदी, पूर्व संक्रियात्मक। आपके इसमें दो अवस्था आती है, एक क्या आती है, एक आता है पूर्व पूर्व संप्रत्यात्मक और दूसरा क्या आता है, अंतर्दशीय अवस्था। एक क्या होती है दो से चार वर्ष और एक होता है चार से सात वर्ष। तो यहाँ ये हमने किसमें बताया था, दो से चार वाले में। तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पूर्व संक्रियात्मक अवस्था।
चलिए, जीन पियाजे के अनुसार मानस मस्तिष्क में ज्ञान की व्यवस्थित संरचना, व्यवस्थित संरचना है भैया, बताइए, व्यवस्थित संरचना, संचालन, स्कीमा, अनैच्छिक सहित क्रिया, संप्रत्यय। कह रहा है कि व्यवस्थित रूप से मस्तिष्क में ज्ञान की व्यवस्थित संरचना क्या कहलाती है? तो क्या कहलाएगी? आपको पता है किचन में क्या स्टोर करके रखे थे? सारे सामान को, तो सभी सामान को स्टोर करके रखे थे, तो उसे क्या कहेंगे हम? स्कीमा। ठीक है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे की इस अवस्था में चिंतन को मानसिक रूप से परिवर्तित कर लेते हैं। ये भी हमने लिखवाया था। चिंतन को मानसिक रूप से परिवर्तित करना किस अवस्था में, बताइए किस अवस्था में? तो भैया ये हो जाएगा आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है ना, चिंतन करना बच्चा इसी में स्टार्ट करता है। आप बताइए दसवां क्या होगा? समझाने के लिए भैया कुछ बचा नहीं है, सब कुछ मैंने आपको इसके पहले थ्योरी में समझा चुका हूँ मैं। हमारे हमारे मौजूदा स्कीमा में अनुभवों को लगातार सम्मिलित करने की प्रक्रिया को कहा जाता है। सम्मिलित करना है तो आपका वर्गीकरण तो होगा नहीं, ठीक है, सम्मिलित करना है तो आपका वर्गीकरण तो होगा नहीं, संकल्पना निर्माण तो आपका होगा नहीं। तो बताइए स्कीमा में अनुभवों को लगातार सम्मिलित करना मतलब लगातार क्या करें, सम्मिलित करना, तो समावेशन होगा कि समायोजन? चीज़ों क्या कर रहे हैं आप? तो कह रहा है कि हमारे मौजूदा स्कीमा में अनुभव को लगातार सम्मिलित करना क्या कहलाएगा? समावेशन। अगर थोड़ा सा उसमें हम विरोध करके उसको एक्सेप्ट करते हैं तो क्या कहलाता? समायोजन। अब इस क्वेश्चन को बताइए क्या होगा आपका। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार किस चरण अनैच्छिक क्रियाएं, हमने लिखवाया है अनैच्छिक क्रियाएं, अब ऊपर भी क्वेश्चन था, अनैच्छिक क्रियाएं अधिगम का प्रधान प्राथमिक माध्यम, प्राथमिक माध्यम, प्राथमिक मतलब होता है बच्चा शुरुआती दौर में कब सीखना स्टार्ट करता है, तो आपको अच्छी तरह पता है कि शुरुआती दौर में वो कब सीखना स्टार्ट करता है, संवेदीगामक अवस्था, ये इसकी पहली अवस्था होती है।
अब बताइए, नई जानकारी की समझ बनाने के लिए मौजूदा स्कीमा में बदलाव की प्रक्रिया क्या कहलाती है? आपको अच्छी तरह पता है क्या कहलाती है, समायोजन। समायोजन। ये देखिए दो दो बार दे दिया है समायोजन और यहाँ पे समायोजन, ठीक है। ये कह रहा है अब, लेकिन इसकी इंग्लिश अलग है, सेंट्रेशन और एकोमोडेशन। तो बताइए क्या होगा, असंतुलितकरण, संवेदन। ध्यान से बताइए भैया। तो यहाँ पे जो क्या है, अगर हम हिंदी वाले से देखें तो हिंदी वाला से जो हमारा क्या सही होगा यहाँ पे, तो ये कह रहा है जीन पीयाजे के अनुसार नई जानकारी की समझ बनाने के लिए मौजूदा स्कीमा बदलाव की प्रक्रिया क्या कहलाती है, समायोजन कहलाती है। क्या कहलाती है, समायोजन। तो क्या हो जाएगा, ठीक है, यहाँ हो जाएगा बी आपका, ठीक है। अगला देखिए, अरे सॉरी, ये किस पे लग गया, सी पे लग गया है। ये हमने क्या बताया, बी सही होगा ना, तो बी पे लगा लीजिए, क्या सही होगा, बी। ये दोनों हिंदी वाला एक है लेकिन इंग्लिश में ये गलत है, ये वाला क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। अब इसमें बताइए आपका क्या सही होगा। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकांश बच्चे संतुलन, क्रमबद्धता और वर्गीकरण किस चरण में सीखते हैं? वर्गीकरण, ध्यान दीजिएगा, वर्गीकरण किसमें हमने बताया है, वर्गीकरण, संतुलन और क्रमबद्धता किस चरण में समझ लेते हैं, तो ये किसमें हो जाएगा आपका, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। किसमें हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कौन सा, तेरह हो गया, चौदह देख लीजिए। रीमा ने अभी हाल ही में तार्किक रूप से और बेहतर संयोजित रूप से अपनी प्रतिक्रिया की तार्किकता को स्पष्ट करते हुए प्रश्न के उत्तर देने आरंभ किए हैं। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस चरण में मिला जुला के ही पूछा है। तार्किकता को स्पष्ट रूप से प्रश्नों के उत्तर देना आरंभ किए, तो अभी प्रारंभ की है, तो क्या से तार्किक, तार्किक किसमें आया था, तार्किक बताइए किसमें आया था, तार्किक में आपका क्या से हो जाएगा, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठीक है।
आज ये पंद्रह क्वेश्चन काफ़ी हैं, इसलिए थोड़ा सा स्पीड भाई रखिए आप लोग बना के। ये देखिए इसका क्या सही होगा। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार बच्चे किस चरण में संक्रियाओं को एक दृश्य तार्किक क्रम में सोचना शुरू करते हैं? फिर से देखिए, तार्किक क्रम दे दिया, तो अभी इसके पहले आपने क्या माना था? मूर्त। तो यहाँ पे भी क्या मानेंगे भैया आप? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। जीन पियाजे के सिद्धांत के अनुसार अपने वातावरण से अनुकूलन की प्रक्रिया में क्या शामिल किया शामिल होता है? अनुकूलन के प्रक्रिया में क्या शामिल होता है? न तो समावेशन और न समायोजन। आपको संतुलन की अवस्था में लानी तो दोनों की जरूरत पड़ेगी। तो दोनों किस में दिख रहा है? बस केवल एक ही ऑप्शन दिख रहा है, वो हमारा क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, सत्रह में बताइए क्या सही होगा। जीन पियाजे के अनुसार उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें मौजूदा स्कीम संरचनाओं को रूपांतरित किया जाता है ताकि सीधे सीधे सपाट तरीके से समझने में आने वाली बाधा को दूर किया जा सकते हैं। अभी सेम ही क्वेश्चन था, बस वहाँ थोड़ा सा बदलाव था। वहाँ क्या था, इसका स्कीमा को कहाँ संगठित किया जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या था हमारा समायोजन सही था, तो यहाँ पे भी हमारा क्या सही होगा? समायोजन सही होगा। अभी चौथा या पांचवा क्वेश्चन था, ठीक है, सेम क्वेश्चन है, पीछे अगर आप देखे होंगे वहाँ पे भी क्या था, समायोजन ही सही हुआ था हमारा। बताइए, प्रतीकवाद की अवधारणा जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के किस चरण पर चिन्हित की जाती है? प्रतीक, प्रतीक बताइए, प्रतीक मतलब क्या हो गया? प्रतीक मतलब संकेत। किसको कह रहा है? संकेत। और संकेत की बात हमने किसमें की थी? संकेत की बात किसमें की थी? चिन्ह की बात हमने किसमें की थी? संकेत, चिन्ह और बिंदु शामिल किसमें होते थे? आपके पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में, ठीक है। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा क्वेश्चन, जितना भी हमने थ्योरी पढ़ाया सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं वहीं से हैं। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर बच्चे जटिल समस्याओं को, अब यह जटिल समस्याओं हमने देखो पहली पॉइंट लिखवाया था इसको, जटिल समस्याओं को पहली या दूसरी पॉइंट किसमें लिखवाया था? जटिल समस्याओं में तर्क। तो जटिल वाला भी आपका क्या सही हो जाएगा? औपचारिक, ठीक है। जटिल वाला क्या समझ हो जाएगा सही आपका? औपचारिक। आपको हमने जाके थ्योरी देखिएगा पीछे फिर से आपको क्वेश्चन, अगर थ्योरी दो बार तीन बार पढ़ लेंगे कि एक भी क्वेश्चन आपका गलत होगा नहीं।
बच्चे नई जानकारी में जानकारी से सामना करते हैं तो वे अपनी मानसिक संरचना स्कीमा का संशोधन कर लेते हैं। तो जब स्कीमा का संशोधन करेंगे, स्कीमा का संशोधन करेंगे तो किसमें जाएगा? अभी था स्कीमा से क्वेश्चन, तो वहाँ क्या समय सही था हमारा? समायोजन। और दो जगह सही हुआ था हमारा क्या? समायोजन। एक जगह था स्कीमा को संगठन क्या किया जाता है, और यहाँ पे क्या कह रहा है? स्कीमा को संशोधन करना। तो संशोधन करेंगे तो क्या हो जाएगा? समायोजन। यहाँ पे क्या सही हो जाएगा आपका? समायोजन। एक भी क्वेश्चन अगर आपका गलत नहीं होगा, अगर थ्योरी अगर आप ध्यान से देखे होंगे तो, ठीक है, सारे क्वेश्चन उसी में से। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस चरण ज़्यादा बेहतर संरक्षण संप्रत्यय से संबंधित कार्य कर लेता है? क्या दिया भैया? संरक्षण संप्रत्यय से संबंधित कार्य कर लेता है। तो संरक्षण किस अवस्था में कर लेता है बालक? तो आपको अच्छी तरह पता है कि संरक्षण का अभाव पाया जाता है मूर्त संक्रिया पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में। संरक्षण बच्चा किस में कर लेता है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। तो यहाँ पे हमारा पहला ये क्या हो जाएगा? गलत, और दूसरा हमारा क्या हो जाएगा यहाँ पे? सही हो जाएगा। चलिए बताइए, अगर मैं यहीं पे ज़्यादा बोलूँगा, अगर क्वेश्चन यहाँ आपके सामने रख के दो मिनट तक मैं इंतज़ार करूँगा तो ये वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, वीडियो को पुश करिए, फिर उस क्वेश्चन को पढ़िए अच्छे से, फिर पुश करिए, फिर उस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए, फिर लगाने के बाद तब देखिए कि मैं आंसर क्या टिक कर रहा हूँ। जीन पीयाजे के सिद्धांत के अनुसार संज्ञानात्मक चिंतन में प्रमुख बदलाव किए जा सकते हैं। किसमें बदलाव किए जा सकते हैं? किसमें? संज्ञानात्मक में। देखिए रटंत वाला तो एकदम बिल्कुल गलत होगा, ठीक है, रटंत वाला क्या होगा आपका? सी वाला गलत होगा। विलंब विलंबित नकल द्वारा, तो भैया यहाँ पे नकल भी क्या हो जाएगा आपका? गलत हो जाएगा, ठीक है। ये तो आपको नकल वाला तो ऐसे ही आपको गलत आ रहा है कि शिक्षण के हिसाब से दोनों ऑप्शन गलत हैं। अब आपका है अप्रतिलोमिक चिंतन, तो यहाँ पे अ लग गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा एक ही बच रहा है क्या? संतुलित, ठीक है, संतुलनीकरण। तो यहाँ पे हमारा क्या सही होगा? संतुलनीकरण। क्वेश्चन तेईस देखिए, आपको सारे क्वेश्चन आप इजी लग रहे होंगे, ठीक है, और मैं कहीं से क्वेश्चन लाया नहीं हूँ अपने से बना के। आप लोग चाहिए चाहें तो question number four, question number five, सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को आप चेक कर लीजिए, जो दो हज़ार बाईस से दो हज़ार तेईस में जो एग्जाम हुआ है, अट्ठाईस दिसंबर, उनतीस दिसंबर, फिर इसके बाद एक दो तीन चार पाँच छः जब फरवरी तक जो एग्जाम हुआ है, उन्हीं सबसे क्वेश्चन हम लेके आए हुए हैं। तो जीन पीयाजे के सिद्धांत क्रियाओं और विचारों की संगठित प्रणाली जो व्यक्तियों को उनके जीवन से संबंधित वस्तुओं और घटनाओं को मानसिक रूप से प्रस्तुत करने और सोचने की स्वीकृति देता है, क्या कहते हैं? बहुत सही।
बताइए कैसे हो यहाँ पे, ध्यान समझिएगा, क्रियाओं और विचारों की संगठित, ठीक है, व्यक्तियों और उनके जीवन से संबंधित, फिर घटनाओं और मानसिक रूप, फिर प्रस्तुत करना, मतलब पहले एक चीज़ को बताना है, फिर दूसरे को, फिर तीसरे को, फिर चौथे को। तो यहाँ से आपको क्या समझ में आ रहा है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो क्या समझ में आ रहा है, स्कीम। स्कीम का मतलब ये होता है कि जानकारी को क्या है, एक क्रम में रखना। तो देखो जानकारी को हम एक क्रम में रख के बता रहे हैं आपको, बात समझ में आ गई। तो यहाँ पे क्या सही होगा, स्कीम। आज ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर अधिकतर बच्चे दूसरों के दृष्टिकोण को समझने में, अब दूसरों के दृष्टिकोण को समझना है, किसके, दूसरों के दृष्टिकोण को समझने के लिए कठिनाई महसूस करते हैं। किस अवस्था में बच्चे दूसरे के दृष्टिकोण को समझने में कठिनाई महसूस करते हैं, बताइए भैया, यहाँ पे क्या सही होगा। दूसरों के दृष्टिकोण को बच्चे कब समझने में कठिनाई, जहाँ पे भैया तर्क वितर्क बच्चे कम कर पाएंगे वहीं पे क्या है, बच्चे दूसरे के दृष्टिकोण को समझ नहीं पाएंगे। ठीक है, यहाँ पर तो बच्चा समझ जाएगा, यहाँ पे क्या होती है, शुरुआत हो ही जाती है। तो लास्ट बचा ये किसी अवस्था में बच्चे क्या है, बच्चे को सोचने समझने में क्या होती है, बहुत कठिनाई होती है। तो क्या होगा यहाँ पे सही हमारा चौबीस का बी हमारा सही हो जाएगा। पच्चीस का बताइए, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के अनुसार बच्चे किस चरण में निगमनात्मक, ए भैया देखिए निगमन दे दिया, आपको अच्छी तरह पता है, निगमन देगा या क्या देगा, चिंतन देगा, ठीक है, या क्या देगा, काल्पनिक चिंतन, तो सब में जाएगा, किस में जाएगा, बिल्कुल लास्ट स्टेज में जाएगा। उसमें हम लिखवाए हैं निगमनात्मक रूप से सोच। तो सारे क्वेश्चन आपको इजी लग रहे होंगे आप, ठीक है। छब्बीस क्वेश्चन जल्दी खत्म होने वाला है, परेशान मत होइए। बताइए, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अधिकतर बच्चे सामाजिक मुद्दों और न्याय के प्रति समझ स्थापित करना, हमने लिखवाया है, सामाजिक मुद्दों और न्याय के संबंधित क्या करना, समझ स्थापित करना किस अवस्था में आएगा, सोच के बताइए। तो किस में आएगा, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में। ठीक है, जिसको भी लग रहा है कुछ गड़बड़ है तो आप जाके थ्योरी को फिर से एक बार देख लीजिएगा।
एक विद्यार्थी निरीक्षण करता है कि एक छड़ बी से लंबी तथा बी छड़ सी से लंबी। इस परीक्षण के आधार पर विद्यार्थी निष्कर्ष निकालता है कि छड़ ए छड़ सी से लंबी है, परंतु जब यही समस्या उसके मौखिक रूप से पूछी जाती है तो वह सही निष्कर्ष नहीं निकाल पाता। पियाजे के सिद्धांत के अनुसार विद्यार्थी संज्ञानात्मक विकास की किस चरण में है? उसको ये दिया गया, ये दिया गया, उसमें ये अंतर वो कर लेता है लिखित रूप से, लेकिन जब मौखिक रूप से बताया जाता है तो क्या होता है, वो कंफ्यूज हो जाता है। तो बताइए कि बच्चा इस समय किस अवस्था में है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या सही होगा हमारा, यहाँ पे हमारा सही हो जाएगा क्या, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। क्या सही होगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। ठीक है, अगला देखिए, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार अब वर्ग समावेशन की अवधारणा बच्चों द्वारा किस चरण में आती है? समावेशन, समावेशन बताइए, समावेशन किस अवस्था में आएगी? समावेशन आपका किस अवस्था के अंतर्गत आएगा? तो समावेशन, ठीक है, नई जानकारी में नई जानकारी का पुरानी जानकारी में विरोध होने के बाद नई जानकारी में पुरानी जानकारी को डायरेक्ट वैसे ही एक्सेप्ट कर लेना। तो बताइए समावेशन किस में आएगा? तो समावेशन आपका आएगा भैया किसमें? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। किसमें आएगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में। उनतीस बताइए, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत के आधार अनुसार किस चरण में अधिकतर बच्चे परिकल्पनात्मक, परिकल्पनात्मक हमने आपको लिखवाया है अभी, परिकल्पनात्मक, तो परिकल्पनात्मक किसमें जाएगा? अमूर्त चिंतन में जाएगा। अमूर्त चिंतन जिसमें सामाजिक मुद्दों के बारे में बात की जाती है, जिसमें न्याय की बात की जाती है, जिसमें सही गलत की पहचान हो जाती है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार सात से ग्यारह साफ साफ दे दिया, तो बताइए सात से ग्यारह किस अवस्था में क्या क्या होता है? सात से ग्यारह, सात से ग्यारह आपको हो गया क्या? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होगी। तो मूर्त संक्रियात्मक अवस्था का बताइए, पहला वाला तो आपको अच्छी तरह पता है औपचारिक में जाएगा, होगा नहीं, ठीक है। वस्तु अस्थायी तो आपका पहले में जाएगा, होगा नहीं। अब बताइए क्या बात यहाँ पे हो सकती है, अब ये किस में जा सकता है बताइए, किस में होगा? प्रतिवर्ती चिंतन, पलटाव या निष्क्रिय अनुसरण। तो आपको अच्छी तरह पता है कि निष्क्रिय अनुसरण तो होगा ही नहीं वैसे भी, तो क्या बचा मेरा? पलटावीपन।
जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में अधिकांश बच्चे अमूर्त समस्या, साफ साफ भैया लिख दिया अमूर्त समस्या को तार्किक ढंग से हल कर पाते हैं, तो अमूर्त से कुछ बचा नहीं। हमने साफ साफ लिखा है कि अमूर्त या औपचारिक, हमने क्वेश्चन में ही बताया अमूर्त या औपचारिक। बताइए ये क्वेश्चन सबसे इजी था हमको लग रहा है। बत्तीस नंबर क्वेश्चन पढ़िए। कंकड़ों से खेलते हुए एक बच्चा यह खोजता है कि दो कंकड़ के दो समूह मिलाकर चार कंकड़ का एक समूह बनता है, ठीक है, तो बच्चे द्वारा किया गया अनुभव क्या कहलाएगा? वस्तु अस्थायित्व नहीं, ठीक है, यह आती है आपकी शैशवावस्था में। आत्म आत्मकेंद्रीय था, ये भी नहीं, अपने बारे में केवल तो सोच नहीं रहा है। अब आता है केंद्रीकरण, किसी एक ही पक्ष को तो ध्यान नहीं दे रहा है, अगर किसी एक ही पक्ष को ध्यान देता है तो एक ही कंकड़ के बारे में बात करता है। तो यहाँ पे क्या सही होगा? संरक्षण मतलब बचाव। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस चरण पर बच्चे दूसरों का अनुसरण या नकल, तो जाहिर सी बात है भैया नकल कब करेगा? पहली अवस्था में, तो इसमें कुछ बताने की जरूरत है नहीं। तैंतीस बात आज ये चौंतीस में। सारे क्वेश्चन अब आपको इजी लग रहे होंगे, और जब एग्जाम में आता है ये तो बहुत टफ लगता है। ये इसलिए इजी लग रहा है क्योंकि आपको पहले हमने थ्योरी अच्छे से बिल्कुल समझा दिया है, जिसके जरिए आपके क्वेश्चन को आसानी पूर्वक कर पा रहे होंगे। फिर से देखिए पूछ दिया वही बच्चा, वर्तमान, भविष्य, भूत, कहाँ पे ले गए थे हम? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में करवाए थे अभी कुछ देर पहले, तो यहाँ पे भी क्या सही होगा? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक जीन पीयाजे के सिद्धांत के अनुसार अगर एक स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं देता है तो वहाँ पे क्या उत्पन्न होता है? देखिए ये वाला तो लॉरेंस कोहलबर्ग, अरे उसका है क्या नाम है, ले वाइगोस्की का है, ये तो होगा नहीं। अनुकरण, असंतुलन, असंतुलन और संरक्षण और अनुकरण, बताइए इसमें से क्या सही होगा? कह रहा है स्कीम संतुष्ट परिणाम नहीं देता है, संतुष्ट परिणाम नहीं देता है मतलब आप संतुलित अवस्था में नहीं है। जब आप संतुलित अवस्था में नहीं है तो भैया क्या है, आप असंतुलन की अवस्था में हैं। अब बताइए जीन पीयाजे के अनुसार व्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए समाधान की निरंतर खोज करता रहता है?
समाधान किसकी? समाधान की निरंतर खोज करता रहता है व्यक्ति किस अवस्था को प्राप्त करने के लिए? संतुलन की अवस्था को प्राप्त करने के लिए। ठीक है, संतुलन की अवस्था को प्राप्त करने के लिए क्या करता है व्यक्ति? हमेशा खोजता है। संतुलन की अवस्था में हर कोई जाना चाहता है, हर कोई संतुष्ट या खुश रहना चाहता है। खुश रहने के, संतुष्ट रहने के लिए, अच्छे रहने के लिए क्या वो निरंतर कुछ न कुछ करता रहता है। दो क्वेश्चन आपके और बचे हैं, इसके बाद आपका सारा क्वेश्चन खत्म। फिर इसके बाद अगले वीडियो में मिलेंगे ले वाइगोत्स्की के साथ। निगमनात्मक दे दिया भैया, तो निगमनात्मक कहाँ भी दिख रहा है? औपचारिक। तो निगमनात्मक मतलब औपचारिक, सोचने की ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं है। सैंतीस हो गया, लास्ट क्वेश्चन आपका अड़तीस। जीन पीयाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में बच्चे अनैच्छिक, मम्मी बोली पापा को मार दो तो पापा को मार दिए, पापा बोले मम्मी को मार दो तो बच्चा मम्मी को मार देता है। तो ये कब होती है भैया? जब बच्चा छोटा होता है। कितना छोटा होता है? जीरो से दो साल का होता है। तो किसमें आ जाएगा? Sensory motor stage. तो आशा करता हूँ दोस्त आप लोग को वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आए वीडियो तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और वीडियो को लाइक करिए। आइए सब नहीं हो पा रहा तो मत करिए, कोई भी बात नहीं, लेकिन आप कमेंट ज़रूर करिए कि कि को, आ, किस टॉपिक पे आपको प्रॉब्लम हो रही है, क्या चीज़ अगर आपको इसमें समझ में नहीं आई है, मतलब जो चीज़ें आपको इसमें समझ में नहीं आई हैं उसके लिए आप लोग कमेंट जरूर करिएगा। आपकी इच्छा तो सब्सक्राइब करिए, नहीं इच्छा तो मत करिए, लेकिन आप कमेंट ज़रूर करिए कि किस चरण को आप अच्छी तरह से नहीं समझ पाए या किस पॉइंट पे आपको तकलीफ़ हो रही है, वो चीज़ जो चीज़ आपको समझ में नहीं आ रही है। आज जितना सारा कुछ मैंने पढ़ाया सारा कुछ उसी से रिलेटेड था, एक भी क्वेश्चन अगर उससे बाहर गया होगा तो आप बताइएगा, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।